प्रेसिडेंट रूल इम्पोज होना चाहिए ना, ये तो डे वन से हम मांग कर रहे हैं, क्यों नहीं दिया अभी तक?
वहाँ की जो पुलिस है, प्रशासन है, वो भी क्या नाम है, जो वहाँ का जो मैती समाज है उसके साथ है, कुकी समाज के साथ नहीं है।
ये सिक्योरिटी फोर्स भेजना ही जिम्मेदारी नहीं बनता है।
अगर आप चाहो तो एक सेकंड में यू खत्म होगा, शांति होगा।
आरोपी बनाकर उनको जो दंड तो दिया जाए ना, क्योंकि नहीं तो ये चलता रहेगा।
नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और अभी हम मौजूद है जंतर मंतर पर, जहां दलित शोषण मुक्ति मंच और आदिवासी अधिकार राष्ट्रीय मंच ने संयुक्त रूप से मणिपुर में जो पिछले दो महीने से अधिक से जो हिंसा जारी है उसको लेकर एक प्रदर्शन आयोजित किया है और साथ साथ केंद्र सरकार से वहां पर राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग कर रहे हैं। और वहाँ की स्थिति लगातार जिस तरह से बनी हुई है उसको सुधारने की और वहाँ किसी भी शर्त पर शांति बहाली की मांग को लेकर ये प्रदर्शन कर रहे हैं। यहाँ इन प्रदर्शन में आदिवासी अधिकार मंच और दलित शोषण मुक्ति मंच के अलावा अन्य मणिपुर के आदिवासी संगठन भी शामिल हुए हैं। उनसे हमने बातचीत की है, सुने हैं वहाँ क्या हालात हैं और उनकी अभी सरकार से किस तरह की मांग है।
मणिपुर का जो आदिवासी कोकी लोग और मणिपुर का जो मैती लोग, आम मैती, वो भी नहीं चाहता है, उसका खिलाफ है ये। ये दोनों का बीच में ये झगड़ा लगाकर कैसे वहाँ का जो एंटी पीपल ये भारतीय जनता पार्टी का सरकार सत्ता में रह पाए, इसका कोशिश ये है। और आने वाला सन दो हज़ार चौबीस का जो चुनाव, उनका लक्ष्य में रखकर ये कदम वो लोग उठा रहा है।
आप आप पीस हो रहा पीस हो रहा करके वहाँ पे जा, आप खुद जाके देखिए। हम हम झूठ बोलेंगे? अगर पीस होता आज तक अपने अपने बहन भाई परिवार और अपने कम्युनिटी इतना परेशान क्यों है, है? अगर पीस होता तो पूरा दुनिया को समझ में नहीं आएंगे, आपको भी समझ जाएंगे, मैं भी समझ जाऊंगी। मुंह से पीस बोलो और यहाँ पे लड़ाई करवाओ, क्या फायदा है? ये पीस हो गया? अगर पीस होता तो आज ये महिलाएं मेरा पाइबिस ने आर्मीज के कैंप में जाके चुन चुन के कौन कुकी है, है? तो ये पीस है।
तीन मई को जो ये घटना घटी, चार मई को हमने देखा कि वहाँ पर क्या नाम है, कोकई समाज की जो महिलाएं थी उनके साथ बलात्कार, उनके भाई को और फादर को उनको ख़त्म कर दिया गया और गाड़ी से पुलिस की हैंड पुलिस ने हैंड ओवर किया है उनको, क्या नाम है, हाँ, तो पुलिस के हैंड ओवर में उनके साथ ये घटना घटी है और उनको क्या नाम है सात किलोमीटर तक पैदल निर्वस्त्र करके घुमाया गया और उनके साथ फिर बलात्कार किया है। तो हम ये चाहते हैं चाहे कुकी समाज हो या मैतई समाज हो, कोई भी समाज हो, चाहे उनका कोई भी नेता प्रतिनिधि हो, उनको तुरंत गिरफ्तार किया जाए, उनके पास सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाए। लेकिन अमित शाह जी और क्या नाम है नरेंद्र मोदी जी के कान पर जूं नहीं रेंग रही है।
एम पी लोग राष्ट्रपति के पास गया है, पार्लियामेंट में पिछले दस दिन हंगामा हो रहा है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ये कुछ भी नहीं बात, बात बता रहा है, होता अंदर में जाकर, सदन में जाकर कुछ नहीं बोल रहा है। तो ये तो स्टेट स्पॉन्सर्ड Both the central government and state government. It is sponsored by these two governments. This attack against the people of Manipur, not only the Kuki alone, against the Meitei also.
Manipur सरकार, इनका सिक्योरिटी फोर्सेस और मणिपुर का जो उग्रवादियों है और मैतई रेडिकल्स एक्सट्रीमिस्ट है, ये सब लोग हमारा ट्राइबल के ऊपर हमला कर रहे हैं। अभी लगभग तीन सौ लोग मर गए हैं और पाँच हज़ार से ज़्यादा मकान जला गया है। और इम्फल इम्फल टाउन में अभी कुकी, जोमी, मार ग्रुप का कोई ट्राइबल नहीं रह पाया, सब लोग भाग गए हैं।
गवर्नमेंट का फेलियर है, मैं तो कहता हूँ केंद्र का भी और राज्य का भी जो है, और और सत्ता द्वारा एक तरह से प्रायोजित ही कहेंगे हम जो है ना, जो उनके हाथ में कौन हथियार देता है, मतलब जो अपने पक्ष में इनको कहाँ फ़ायदा होता है, किससे फ़ायदा होगा, तो ये वो काम करते हैं जो है ना। तो इनका जो मोटो है, जो इनका मकसद होता है, उसके लिए काम करते हैं, क्योंकि अपनी विचारधारा। आज मैं तो एक बात सीधी सीधी का बोलता हूँ कि ब्राह्मणवाद मनुवाद जो है ना आज छटपटा रहा है। एक्चुअली वो चरम पे पहुंचा, चरम पे पहुंचने के बाद क्या होता है, उसको लड़खड़ाने का, गिरने का जो है ना डर होता है। अब वो इनको ये लग रहा है कि कभी पता नहीं आगे आए या ना आए, लेकिन अभी जितना भी जो भी कुछ है अभी हम जो कर सकें वो कर, और किया भी है इन्होंने, इनके जो टारगेट्स थे वो उन्होंने अचीव भी किए जो है ना। तो लेकिन अभी तो ये है कि थोड़ा थोड़ा सा जो है ना कि कुछ आया कि भाई ठीक है, होप है कुछ जो है ना कि कुछ जुडिशरी भी जो है ना, खासकर सुप्रीम कोर्ट में थोड़ा सा उधर जो है ना उम्मीद की झलक देखने को मिलती है।
प्रेसिडेंट रूल इम्पोज होना चाहिए ना, ये तो डे वन से हम मांग कर रहे हैं, क्यों नहीं दिया अभी तक? देना चाहिए ना। आप पीस नहीं हो रहे हैं और प्रेसिडेंट रूल अगर आप चाहो तो एक सेकंड में यू खत्म होगा, शांति होगा। तीन महीना दो दिन अब तक चल रहा है, क्यों नहीं हुआ भाई?
कि ये ट्राइबल की जगह है, आदिवासी की जगह है। तो उन्होंने ये चीज़ को देखने के टाइम बहुत आ, आ, क्या बिजनेस बनना चाहते हैं। बिजनेस बनना चाहने चाहे चाहते के बाद जगह तो हम रहते हैं, उसको भगाने के लिए उन्होंने फॉरेस्ट में अटैक करते हैं। सबसे पहले propose forest, protected forest, reserve forest बोल के, उसके बाद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और वेटलैंड एंड पेरिफेरल लेक बोल के, और उसने नहीं हटा नहीं था नहीं हटा पाने के टाइम तो लास्ट में हम कुकी जो लोग को आप लोग रिफ्यूजी है, फॉरेनर है, ऐसे बोल के, और लास्ट में ट्राइब डिमांड करके हमको भगाने के लिए कोशिश कोशिश करते हैं।
वहाँ की जो पुलिस है, प्रशासन है, वो भी क्या नाम है, जो वहाँ का जो मैती समाज है उसके साथ है, कुकी समाज के साथ नहीं है। वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी घटनाएं हो रही हैं और वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं वीरेंद्र सिंह जी, वो कहते हैं कि अगर ये इंटरनेट बंद है, अगर इंटरनेट जिस दिन खुल जाएगा तो उस दिन ऐसी तो सैकड़ों घटनाएं घटी हैं यहाँ पर।
तो हम ये अमित शाह जी से और मोदी जी से ये चाहते हैं कि तुरंत वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाए और वहाँ की सरकार को बर्खास्त करके तुरंत उन पर कार्रवाई की जाए। वहाँ पर जो भी एलिमेंट चल रहा है उसको तुरंत रोका जाए वहाँ पर।
जो भी हमारे विक्टिम्स हैं उनको जो है ना वो किया जाए, मतलब जो है ना उनको उनकी सुविधाएं दी जाए, उनको घर और सारा जितना भी उनका नुकसान हुआ वो सब किया जाए। और जितने भी आरोपी लोग हैं जिन्होंने किया है वो सब जो है ना उनको मतलब कम से कम उनको आरोपी बनाकर उनको जो दंड तो दिया जाए ना, क्योंकि नहीं तो ये चलता रहेगा। और उसके बाद क्या हरियाणा हो गया, अब हरियाणा एक हो गया। मैं तो ये सोच रहा था, मैंने डाला भी पोस्ट की हरियाणा के चक्कर में जो है ना कि manipur मत भूल जाना।
प्राइम मिनिस्टर का एक जिम्मेदारी बनता इस तरह के ये देश में जहाँ भी ये घटना घटे, और ये लगातार चल रहा है, लगभग तीन महीना से चल रहा है, ये तो कोई मामूली घटना नहीं है ना। ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक बर्बरतापूर्वक पूर्ण एक घटना चल रहा है और उसी के बारे में उधर का जो आदिवासी गैर आदिवासी जनता है जिसके बीच में एक दंगा फसाद पैदा चल रहा है, इसको निपटने के लिए तो देश की सरकार का पहले जिम्मेदारी बनता है। और देश का प्रधानमंत्री अगर ऐसा चुप बैठ रहेंगे तो ये तो बहुत ही निंदाजनक है।
और ये पूरा डिवीज़न हो गया। अभी हम लोग का मांग यह है, ठीक है, इम्फाल वैली का मैतेई लोगों ने इतना हमला कर रहे हैं और हम लोग साथ में रहना चाहता है, तो फॉर्मली सरकार ने ये रिकॉग्नाइज करके सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन देना चाहिए। ये हमारा पॉइंट है।
ये सिक्योरिटी फोर्स भेजना ही जिम्मेदारी नहीं बनता है, ये पॉलिटिकल इंटरवेंशन भी चाहिए था, तो क्यों नहीं होता है? अभी तक पार्लियामेंट में क्यों नहीं बहस होता है? तीन महीना हो गया, पार्लियामेंट शुरू हो गया, दो हफ्ता पूरा हो जा रहा है, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुआ। इतना महत्वपूर्ण घटना का जो नेशनल इशूज है।
अमित शाह जी है और मोदी जी है, क्यों अभी तक आप लोग चुप ही बैठे? क्यों हमको मारने के लिए कोशिश करते हैं? हम हमको बचाओ और do your best effort, do your best effort. If not otherwise, the state of Manipur is boiling and we are almost to die now. We need a total peace and harmony and give to the Kuki-Zo people total separate administration. That is my plea to the central government.
हम कर रहा हूँ तो उसको बर्खास्त करो, सरकार को बर्खास्त करो और वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए जो कदम उठाना चाहिए उसको उठाइए।